हेलो दोस्तों गुड मॉर्निंग स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल से बिल्टा ब्लॉग पे कैसे हो आप सवासा करते हूँ आप लोग अच्छे होंगे दोस्तों मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ दोस्तों मैं यहां तैयार हो रही थी स्वाट वीडियो सूट करने के लिए और ठोड़ी मस्ती भी कर रही थी तैयार होके और यह नया लूख है आप लोग बताना यह ड्रेस मेरे उपर कैसा लग रहा है कमिन्स करके ज़रूर बताये गार ठोड़ी नाच प्रड़ेश ब्राक और मैं अब जा रही हूं अपने च्छत पर सॉट वीडियो सूट करने के लिए जो कि मेरे यूट्यूब चैनल सभीता ब्लॉग पर आए गया जरू से जरूर आप लोग जाके देखना और धेर सारा प्यार देना दोस्तों आज हमारे यहां हमारे इलाके में बार्ड आया है औ और कितना बड़ा आफद होता है बार आने के बाद मैं आप लोग से आज सेयर करती हूं देखो आज दिखाती हूं कितना ज्यादा आफद की घड़ी आई है इस इलाके में देखो दोस्तों चार तरब पानी ही पानी है यह देखो पानी ही पानी है पूरा इलाका दोस्तों दोषो कितना बड़ा आफ़ता है हमारे इलाके में मैं जहां पर रहती हूँ वहाँ पर बाड आ चुका है यह देखो चार तरह पूरा इलाका डुबा हुआ है बाड से और बाड पर भावत इलाका में लोग कैसे रहेंगे क्या खाएंगे कहा जाएंगे क्या करेंगे किसी को कुछ समिझ में नहीं आता होगा कि बाड में करे तो करे क्या देखे कितना बड़ा आफ़ताया हुआ है चारो तरह पानी ही पानी है दोस्तो चारो तरह बाड का पानी घुस चुका है जहां में रहती हो वह इलाका पूरा बाड पुरा भावित इलाका हो चुका है आप लोग इस वीडियो को जादा से जादा से यार करो ताकि ये वीडियो अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच सके और बाड़ पर भावित इलाके के बारे में जान सकी और ये देखिए दोस्तों इतना पानी भरा हुआ इतना पानी भरा हुआ कि कहीं निकल नहीं पारा है लोग इधर से उधर जाना ही बहुत मुस्किल की घड़ी हो चुकी है अब सोचों की बाड़ परभावित इलाका में लोग कैसे रहते होंगे सिर्फ पाने ही पानी नजर आरा चारो तरब यह देखो दोस्तों कितना पानी है यह देखो अब यह पानी देखकर कोई कैसे कहीं जा सकता है कैसे कहा घर से कहा निकल सकता है निकलना बहुत मुस्किल हो चुका है सभी लोगों को ये वीडियो को जादा से जादा से यार करो दोस्तों और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सस्काइब करना, लाइक करना कमेंस करना, एक प्यारा सा दोस्तों कितना ज्यादा पानी भरा हुआ है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेयर करना और कमेंट्स लाइक तो चुरूर करना करना ताकि लोगों को पता चले कि बार्ड में लोगों का जीना मुस्किल कितना हो चुका है और चारों तरह पूरे इलाके में पानी ही पानी बढ़ आवे